नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। D triple S B T G T P G T Hindi की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे द्विवेदी युग से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। द्विवेदी युग के अंतर्गत जो परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं जिन जिन बिंदुओं से, उन सभी बिंदुओं को हम करेंगे। जिस भी परीक्षा में हिंदी साहित्य संबंधी प्रश्न पूछे जाएंगे तो सभी के लिए ये क्लास काफ़ी मददगार साबित होगी। टीजीटी पीजीटी चाहे किसी भी स्टेट की हो, यूपी टीजीटी पीजीटी हो या एमपी टीजीटी पीजीटी या फिर NTA NET की परीक्षा हो, तो सभी परीक्षाओं के लिए ये जो क्लास होगी आपको काफ़ी मदद मिलेगी इस क्लास के माध्यम से, क्योंकि हम संपूर्ण द्विवेदी युग को समझेंगे। हम हिंदी साहित्य के जब इतिहास को कालखंडों में बांटते हुए धीरे धीरे कंटेंट की क्लास को आगे बढ़ा रहे हैं, तो हर एक काल जो हर एक युग के अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु बनते हैं परीक्षा की दृष्टि से सभी बिंदुओं को करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो आज की क्लास में हम द्विवेदी युग की समय सीमा को देखते हुए उनसे संबंधित जो जो महत्वपूर्ण बिंदु है सभी को हम देखेंगे कि द्विवेदी युग का जो समय है कब से कब तक किस विद्वान के अनुसार क्या रहा। और द्विवेदी के युग के अंतर्गत मुख्य रूप से हम दो पत्रिकाओं जो दो पत्रिकाएं जब विकसित हुई उनका विकास हुआ, किस प्रकार से हिंदी के विकास में उन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, उन सभी बिंदुओं को देखते हुए आज की क्लास हम करेंगे। क्योंकि द्विवेदी युग में जितने भी प्रमुख कवि हुए उन्होंने जो है उनकी रचनाओं से संबंधित तो प्रश्न पूछे ही जाते हैं, साथ ही इन दो पत्रिकाओं ने अपनी एक विशेष भूमिका निभाई है, इनसे भी कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। द्विवेदी युग, द्विवेदी युग का जो समय रहा सर्वमान्य 1900 से लेकर 1920 तक का जो समय माना जाता है द्विवेदी युग जी का, ओ सॉरी भाई द्विवेदी युग का। और किसके नाम से पड़ा है द्विवेदी युग, आपको सभी को पता है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम से पड़ा है। जब भारतेंदु युग के बाद जब द्विवेदी युग आया तो भारतेंदु युग का नाम पड़ा था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के नाम से, और द्विवेदी युग का जो नाम पड़ा है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से पड़ा है। और अगर इसकी समय सीमा पूछ ली जाए तो सर्वमान्य 1900 ईस्वी से लेकर 1920 तक जो है इस द्विवेदी युग की समय सीमा मानी जाती है। अगर डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार समय सीमा पूछ ली जाए तो 1900 से लेकर 1918 तक के युग को जो है द्विवेदी युग कहा जाता है। यानी डॉक्टर नगेंद्र ने इसे जागरण सुधार काल का भी नाम दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। 1900 ईस्वी से लेकर यानी सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन से लेकर के 1900 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन हुआ था, वहाँ से लेकर के 1918 यानी कि जब जयशंकर प्रसाद की झरना आई, झरना रचना ने जो है के आधार पर ही उन्होंने जो है जब छायावाद का उदय हुआ, झरना रचना, जो झरना काव्य लिखा जयशंकर प्रसाद ने, छायावादी काव्य लिखा उन्होंने, और इसी पर तक के युग को जो है डॉक्टर नगेंद्र ने क्या नाम दिया है, जागरण सुधार काल नाम दिया है। उसके बाद आचार्य शुक्ल की बात करें तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर के 1918 ईस्वी तक के काल को जो है द्विवेदी युग काल कहा उन्होंने। और इस युग का जो नामकरण है महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से जाना जाता है, ये आपको पता ही है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो हमारा तथ्य है, भारतेंदु युग में हिंदी काव्य को पुनः जागृत होने का अवसर मिला। यानी भारतेंदु युग में हिंदी काव्य का पुनः जागृत होने का अवसर मिला, इसी कारण उन्होंने उसे पुनः जागरण काल भी कहा गया भारतेंदु युग को। और जागरण सुधार काल किस किसे काल को कहा गया, वो द्विवेदी युग को। इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। इसमें और भी कई सुधार किए गए, अतः डॉक्टर नगेंद्र ने इसे जागरण सुधार काल नाम दिया। जितना सुधार जो है भारतेंदु युग के अंतर्गत हुआ था पुनः जागरण सुधार काल, तो उस उसके साथ साथ जो है और अन्य जो सुधार हुए, तो इसी आधार पर इन्होंने जो है डॉक्टर नगेंद्र जी ने भारत द्विवेदी द्विवेदी युग को जो है जागरण सुधार काल नाम दिया है। उसके बाद देख लेते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस काल को क्या नाम दिया, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी काव्य की नई धारा नाम से इसे पुकारा है। द्विवेदी युग को जो है अगर ये पूछ लिया जाए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या नाम दिया, क्या कहा है, तो हिंदी काव्य की नई धारा इस नाम से इन्होंने जो है पुकारा है कि इन्होंने रामचंद्र शुक्ल ने। इस प्रकार एक एक तथ्यों को आपको ध्यान से समझते हुए चलना है, क्योंकि टीजीटी पीजीटी परीक्षा और NTA NET की परीक्षाओं में इन्हीं तथ्यों में से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, घुमा फिरा कर प्रश्नों को पूछ लिया जाता है। इसलिए जो है बार निरंतर अभ्यास ही आपको सफलता दिलाएगा। मैं बार बार आपको कहती हूँ सफलता का राज क्या होता है, निरंतर अभ्यास। इसी प्रकार से हम बार बार तथ्यों को रिवाइज करते हुए प्रश्न उत्तरों के माध्यम से भी करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। तो देख लेते हैं अगला जो हमारा तथ्य है, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने द्विवेदी युग के काव्य को आदर्शवादी प्रबंध काव्य माना है। क्या माना है डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने द्विवेदी युग को? आदर्शवादी प्रबंध काव्य। यानी कि डॉक्टर नाग डॉक्टर नगेंद्र जी ने जो है जागरण सुधार काल नाम दिया, रामचंद्र शुक्ल ने इसे हिंदी काव्य की नई धारा नाम से पुकारा और गणपति चंद्रगुप्त ने आदर्शवादी प्रबंध काव्य कहकर पुकारा है द्विवेदी युग को। ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे।
इस युग में गद्य व पद्य दोनों ही प्रकार के काव्यों में खड़ी बोली का प्रयोग होने लगा था, यानी कि गद्य में भी और पद्य में भी दोनों प्रकार के काव्यों में जो है खड़ी बोली का प्रयोग होने लगा था। यानी कि जब भारतेंदु युग से पहले जब ब्रज भाषा में रचनाएं लिखी जाती थी, उसके बाद जो है अरे पूरे के पूरे रीति काल में जो है काव्य लिखा गया वो ब्रज भाषा में लिखा गया। लेकिन जब भारतेंदु युग की शुरुआत हुई तो भारतेंदु युग में जो है जो ब्रज ब्रज भाषा के साथ साथ कुछ रचनाएं जो है खड़ी बोली में भी लिखी जाने लगी। लेकिन द्विवेदी युग तक आते आते जो है गद्य और दो पद्य की दोनों के दोनों जो रचनाएं हैं वो खड़ी बोली में की जाने लगी। उसके बाद देख लेते हैं आगे उन्नीसवीं सदी के अंतिम चरण में निम्नलिखित में दो संस्थाएं स्थापित हुई। वे दो संस्थाएं कौन कौन सी संस्थाएं स्थापित हुई? एक थी नागरी प्रचारणी सभा काशी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, दूसरी थी सरस्वती पत्रिका जो कि मासिक थी उन्नीस सौ ईस्वी। और इनके द्वारा हिंदी के विकास में नई दिशा प्राप्त हुई। इन दोनों संस्थाओं के द्वारा ही जो है हिंदी के विकास में नई दिशा प्राप्त हुई, अर्थात हिंदी के विकास में एक इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है इन दोनों पत्रिकाओं के माध्यम से। किस प्रकार से जो है इन इनका क्या योगदान रहा है, सभी हम तथ्यों को देखते हुए कौन कौन इन लेखक या कौन कौन विद्वान इनसे जुड़े हुए थे, कौन शामिल है कौन शामिल नहीं रहे, किस पत्रिका के अंतर्गत, ये सभी तथ्य परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो देख लेते हैं, एक बार शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले बात करें, एक सेकंड भाई, सबसे पहले बात कर लेते हैं नागरी प्रचारणी सभा काशी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। नागरी प्रचारणी सभा काशी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को क्वींस कॉलेज वाराणसी में तीन विद्वान हुए जिनके प्रयासों से जो है काशी में इसकी स्थापना हुई। इस सभा द्वारा मूल्यवान हिंदी ग्रंथों का प्रकाशन भी किया जाता था। और जो ये तीन जो विद्वान रहे, कौन कौन रहे जिन्होंने नागरी प्रचारणी सभा काशी के जो एक अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, वे रहे डॉक्टर श्याम सुंदर दास और दूसरा रहा राम रामा राम नारायण मिश्र जी, तीसरे रहे शिव कुमार सिंह। राम श्याम शिव, इस नाम से आप जो है इन तीनों को याद कर सकते हो। नागरी प्रचारणी सभा काशी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। इस प्रकार से आप जो है तथ्यों को ध्यान रख सकते हो, क्योंकि ये तथ्य हमेशा परीक्षा में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। देख लेते हैं अगला जो हमारा तथ्य है, इस सभा द्वारा हस्तलिखित हिंदी ग्रंथों की खोज का कार्य किया गया, जिसके अध्यक्ष अनुसार जिसके अध्यक्ष रहे जो नियमान निम्नलिखित रहे कौन कौन? श्याम सुंदर दास 1900 ईस्वी से लेकर के 1908 तक जो है श्याम सुंदर दास इसके अध्यक्ष रहे। किसके? काशी नागरी प्रचारणी की सरस्वती की बात नहीं करें, श्याम सुंदर दास जी जो है सरस्वती का कार्यभार भी इन्होंने संभाला था, लेकिन काशी नागरी प्रचारणी सभा में इन्होंने जो है 1900 ईस्वी से लेकर के 1908 ईस्वी तक के अध्यक्षता इन्होंने संभाली थी। और उसके बाद है श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र। मिश्र बंधुओं में तीन मिश्र शामिल है। कौन कौन से? श्याम, सुख और गणेश। गणेश बिहारी नहीं है इसमें नागरी प्रचारणी सभा की अध्यक्षता में। तो इन्होंने जो है आठ से लेकर के 1908 से लेकर 1916 तक कौन रहे? श्याम बिहारी मिश्र व सुखदेव बिहारी मिश्र जो है इन्होंने अध्यक्ष का काम किया नागरी प्रचारणी सभा में। इस सभा द्वारा अठारह सौ छियानवे ईस्वी में काशी में नागरी प्रचारणी नामक त्रिमासिक त्रिमासिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू हुआ। अगर नागरी प्रचारणी सभा काशी का स्थापना पूछ ली जाए कब हुआ तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी। अगर पत्रिका की बात आ जाए तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी। इस प्रकार से एक एक तथ्यों को आपको समझते हुए याद कर लेना है, क्योंकि जो है अगर इन मिलते जुलते तथ्यों से ही आपको जो है कन्फ्यूजन हो जाता है और ये परीक्षा में जब आप प्रश्नों को ध्यान से नहीं पढ़ते तो आपको लगता है कि हमारा आंसर सही है, तो अब आप आंसर की में चेक करोगे तो जो है उसमें गड़बड़ हो जाती है। तो ये हर किसी के साथ होता है, इसीलिए मैं आप लोगों को बार बार ये कहती हूँ कि प्रश्नों को एक ध्यान से पढ़ना है और तथ्यों को बार बार रिवाइज करना है। इसी से आपको जो है आपकी अच्छी तैयारी हो पाएगी और आपको जो है सफलता मिलेगी। देख लेते हैं आगे। नागरी प्रचारणी त्रिमासिक पत्रिका के संपादन मंडल के सदस्य बाबू कौन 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 रहे? नागरी प्रचारणी त्रिमासिक पत्रिका का जब संपादन हुआ उसके संपादन मंडल में किन किन विद्वानों ने कार्यभार संभाला अपना, तो कौन कौन रहे इस मंडल में? तो श्याम सुंदर दास, चिंतामणि घोष और जगन्नाथ रत्नाकर, ये तीन जो है विद्वान शामिल थे। उसके बाद इस सभा द्वारा हिंदी प्रचार प्रसार के लिए 1910 में हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना की गई। वाराणसी में इसका स्थापना मदन मोहन मालवीय व पुरुषोत्तम दास टंडन का अपूर्व योगदान रहा। इसके बाद हिंदी साहित्य की समृद्धि का काम सभा ने अपने हाथ में रखा व प्रचार प्रसार का काम इस सम्मेलन को सौंप दिया गया। ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें आगे, इसके सर्वप्रथम अध्यक्ष राधा कृष्ण दास बनाए गए। इस सभा द्वारा अठारह सौ छियानवे काशी अठारह सौ छियानवे में स्थापित आर्य भाषा पुस्तकालय देश में हिंदी का सबसे बड़ा पुस्तकालय बना। ये पुस्तकालय है भाई, ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हो गया यहाँ पर। तो अठारह सौ छियानवे में स्थापित आर्य भाषा जो पुस्तकालय है देश का सबसे बड़ा पुस्तकालय बना। अगर ये पूछा जाए तो देश का सबसे पुस्तकालय कौन सा बना, तो अठारह सौ छियानवे आर्य भाषा पुस्तकालय, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। इस सभा द्वारा केंद्र सरकार को सहायता से हिंदी विश्व, केंद्र सरकार की सहायता से हिंदी विश्वकोश का संपादन भी किया गया इस सभा द्वारा, यानी नागरी प्रचारिणी का सभा काशी के द्वारा अठारह सौ तिरानवे में जो सभा की स्थापना की गई थी, तो इसके द्वारा केंद्रीय सरकार की सहायता से हिंदी विश्वकोश का भी संपादन किया गया। ये पूछ लिया जाता है कि हिंदी विश्वकोश का संपादन जो है किसकी सहायता से किया गया, किस सभा के द्वारा किया गया है, तो इस पर प्रकार जो आपको प्रश्नों को ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। इस सभा द्वारा अठारह सौ अट्ठानवे में पारिभाषिक शब्दावली का प्रकाशन भी कराया है, ये आपको ध्यान रखना है। I hope नागरिक प्रचारणी सभा काशी अठारह सौ तिरानवे की जो ये संबंधित जितने भी तथ्य रहे, अठारह सौ छियानवे की जो नागरिक प्रचारणी सभा की जो पत्रिका निक, निकल कर आई सामने, इससे संबंधित जितने भी आपको तथ्य देखने को मिले हैं, इनको आप बार बार रिवाइज करते हुए याद रख लेना है, तो क्योंकि इन्हीं प्रश्नों में से घुमा फिरा कर प्रश्नों प्रश्न बनते हैं और परीक्षा में पूछे जाते हैं। एक बार आप रिवाइज कर सकते हो, एक दो बार क्लास को आप जो है टू एक्स पर करके जो वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि जब बार बार आप सुनोगे, आप बार बार रिवीजन होगी तथ्यों की, तब आपको जो है बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो देख लेते हैं, नागरी प्रचारणी सभा की बात हमने कर ली, अब बात करेंगे सरस्वती पत्रिका की। इन दोनों पत्रिका और सभाओं द्वारा जो हिंदी का विकास में जो है अपना एक इन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इनके विकास में महत्व, हिंदी के विकास में महत्वपूर्ण इन्होंने अपनी भूमिका निभाई थी। तो इनमें से जो है प्रश्न बनना स्वाभाविक सी बात है। तो हमेशा हर परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सरस्वती पत्रिका की जब हम बात करें तो डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार इस पत्रिका के प्रकाशन का निश्चय ही एक बंगाली सज्जन चिंतामणि घोष ने किया। अगर ये पूछ लिया जाए सरस्वती पत्रिका का जो प्रकाशन सबसे पहले किसने किया, तो चिंतामणि घोष ने, जो इंडियन प्रेस इलाहाबाद के मालिक भी थे। ये आपको ध्यान रखना है। चिंतामणि घोष जो है इंडियन प्रेस इलाहाबाद के मालिक थे। इसका सर्वप्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ ईस्वी में शुरू हुआ। इसके विचार धारक जो चिंतामणि घोष के अनुरोध पर नागरिक प्रचारणी सभा काशी ने इसका संपादन दायित्व संभाला। किस सभा द्वारा जो है सरस्वती पत्रिका का जो संपादन दायित्व संभाला गया, ये भी पूछा जा सकता है, तो वो है नागरी प्रचारिणी सभा काशी द्वारा। उसके बाद बात करें आगे, इसके शुरुआती एक वर्ष तक संपादन कार्य संपादक मंडल द्वारा किया गया, जिसके निम्नलिखित विद्वान थे। कौन कौन थे? श्याम सुंदर दास, राधा कृष्ण दास, कार्तिक प्रसाद और किशोरी लाल गोस्वामी, जगन्नाथ दास। संपादन मंडल में जो कार्य भार संभाला था उनमें ये पांच विद्वान शामिल रहे हैं। इनको आप याद रख सकते हो क्योंकि कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है, इन नहीं से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो प्रश्न है हमारा। अगला तथ्य है 1901 में बाबू श्याम सुंदर दास को स्वतंत्र रूप से अकेले ही उसके संपादन का दायित्व दिया गया। अकेले ही इस, किस इसके संपादन का दायित्व किसे दिया गया? श्याम सुंदर दास जी को। कब? 1901 ईस्वी में। और 1903 ईस्वी में जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी इनके संपादक बने। इन्होंने 1903 ईस्वी से लेकर 1920 ईस्वी तक यानी कि सत्रह वर्षों तक जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन का कार्यभार संभाला था। और 1900 में जो है सबसे पहले चिंतामणि घोष ने संभाला था और उसके बाद जो है 1901 में श्याम सुंदर दास जी ने, 1903 में जो है ये महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इनका संपादन कार्य संभाला था। और मंडल में इसके जो अभी हमने देखा इन पांच विद्वानों के संपादन मंडल जो बनाया गया, एक संपादन मंडल बनाया गया, उसमें कौन कौन से एक वर्ष तक जो संपादन मंडल बनाया गया उसमें कौन कौन से विद्वान शामिल थे? वे थे श्याम सुंदर दास, राधा कृष्ण दास, कार्तिक प्रसाद, किशोरी और जगन्नाथ दास। इस प्रकार से प्रश्न बनता है कि सरस्वती पत्रिका का जो एक वर्ष तक जो संपादन मंडल बनाया था उसमें कौन कौन विद्वान शामिल थे, कौन विद्वान शामिल नहीं था, इस प्रकार से पूछ लिया जाता है। तो देख लेते हैं पर हमारा जो नेक्स्ट तथ्य है 1920 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो संपादन संपादक रहे वे रहे देवीदत्त शुक्ल। ये आप लोगों को जो है नया आपको लगेगा, लेकिन कई बार इस पर ये भी पूछ लिया जाता है देवीदत्त शुक्ल ने कब से कब तक जो है सरस्वती पत्रिका का संपादन संपादक के रूप में कार्य किया है या फिर किस पत्रिका के रूप में कार्य किया है। तो आपको ध्यान रखना है 1920 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक देवीदत्त शुक्ल ने सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में कार्य किया है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस पत्रिका को 20वीं शताब्दी के प्रारंभिक काल का विश्वकोश कहकर पुकारा है। 20वीं शताब्दी के प्रारंभिक काल का विश्वकोश कहकर किस पत्रिका किस पत्रिका को कहकर पुकारा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सरस्वती पत्रिका को।
इस प्रकार से हर एक तथ्यों से प्रश्न बनते हैं और आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। अगला जो हमारा तथ्य है, महावीर प्रसाद द्विवेदी की हे कवित नामक एक कविता है, सरस्वती पत्रिका के जून 1900 के अंक में प्रकाशित हुई। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य है। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है ऐसी कौन सी कविता है या कौन सा काव्य जिन लिखा महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, जो 1900 के अंक में जो है सरस्वती पत्रिका के जून 1900 के अंक में प्रकाशित हुई, वो है हे कवित। ये आपको ध्यान रखना है। या हे कवित किसकी कविता है, तो जाहिर सी बात है महावीर प्रसाद द्विवेदी की। बढ़ते हैं आगे। अगला जो तथ्य है हमारा, इसकी पत्रिका की आवृत्ति वो है वो मासिक है। किस प्रकार की है इस पत्रिका की आवृत्ति? मासिक है। यह पत्रिका आरंभ में काशी से प्रकाशित हुई, बाद में महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसे इलाहाबाद से प्रकाशित कराना शुरू कर दिया था। इस प्रकार से हमने जो है सरस्वती पत्रिका और नागरी प्रचारिणी सभा काशी, जो अठारह सौ तिरानवे में नागरी प्रचारिणी सभा काशी की स्थापना हुई और उन्नीस सौ ईस्वी में सरस्वती पत्रिका जो कि मासिक पत्रिका निकल कर सामने आई। इन दोनों से, से संबंधित हमने उन तथ्यों को देख लिया है जो कि परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। NTA NET की परीक्षा हो या TGT PGT परीक्षा हो या फिर किसी भी स्टेट में जिस भी परीक्षा में हिंदी साहित्य संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सभी परीक्षाओं के लिए ये काफ़ी मददगार साबित होगी ये क्लास। इन तथ्यों में से ही प्रश्नों को घुमा फिरा पूछ लिया जाता है। वीडियो पसंद आई तो वही लाइक करना, क्योंकि आपके एक लाइक और कमेंट से ही मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का और अधिक मोटिवेशन मिलता है। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना, दोस्तों के साथ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लेना, ये सब आप लोगों को पता ही है। तो थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नेक्स्ट अगले टॉपिक के साथ।